जारखंडी थाली इस समय हमारे सामने मेच पर है जारखंडी जिसको हम लोग देमता चटनी कहते है चीटी की चटनी बांस का मुझिया बांस की सबजी अब ये मिल जाये तो हम लोग उसको लखी ही समझेंगे ये महुआ का अचार है ये स्पेशल चीज है फुटकल की चटनी डेजर्ट में हमारे पास कुछ़ कास है बालु शाही हम कन्फ्यूज हो गाइं के क्या खाने के साथ खाना है क्या खाने के बात क्षान है तेकि अब मिले निक ह pig काने सो दूर मिले इसके बिना पहा Championships और झा rif Q rigi को देखिए साब खाना जो है प्रात्मेकता रहने चाहिए श्यूट्र्ट ऊगरा चलते रहते हैं किसले हमने खानेWow dh44 समय और इसमें क्या-क्या चीज पकवान नहीं के लिए क्या-क्रदısı मुझा उब सकता movement that's सबसे पहले यह उता दीजे किस में से जो जो नॉन वेज चीजें वह मैं भी नहीं खाऊंगा नहीं तो ऐसी कौन-कौन सी चीजें वेज चीजें रख लेते हैं ठीक है हम लोग गाओं पर कभी कुछ तेवहार पर या फिर शादियों पर आते हैं तो कटनौसी से शादी में महमानों का स्वागत किया जाता है तो यह कटनौसी है तो इसे मैं पहले किनारे रख देती हूं चना और चिकन के लिवर से यह बना होता है और इसके बिना कहा जात जरूरी है और दूसरा आप देख रहे हैं चिकन है जो देसी तरीके से पका हुआ है उसको भी में बाहर रख देती हूं जिसे आपने कहा और यहां पर तॉन्वेज में है जो स्पेशल चीज है जहारखिंड की जिसको हम लोग देमता चटनी कहते है देमता छोटी चीटिया एक रिच सोर्स होता है और यह हमारे खानपान में तो यह अभी भी यूज हो रहा है शहरों शहरी करन तो हुआ है बट गाउं में अभी भी यूज हो अगर यह मिल जाए तो हम लोग उसको लखी ही समझेंगे अब विटमीन सी रिच विटमीन सी रिच डेफिनेटली और हम शुरुआत करते हैं चावल से रोटी से करते हैं आप जो आथ पर पकने होन्स याटे की यह मडवा रागी हम लोग रागी देखी रहे थे खेतों में और अभी है और यह रागी की रोटी है और उसके नीचे में है मैं फॉर्ट के मैं चावल की रोटी रवाओं चावल को चावल को लोग और नाइट फर्मेंट करते दाल Taste टॉड़ टॉड़ी मोट लॉकी है लॉकी के पहले दिख रहा ये दूसका जैसे लिटी चोखा बहुत फेमस हो चुकाई बिहार के लिए हमारे लिए यहां पर डुसका है इसके साथ कॉंबिनेशन सबसे अच्छा रहता है चने और आलू की सबजी होती है इसको ग्राइंड करके पेस्ट बनाते है गुगनी के साथ इसको खाया जाता है तो उसके साथ आप खा सकते है और हम लोग यहां से शुरू करें यह दाल हरी आले पालक कप्रियों कम्लों दाल के बहुत करते हैं रहे बनाते हैं और फ saltक दलों मिक्स किया है उर यह किअ में धुरू यहीं बड़ा ट्रेडिशनल एक तरीक मार एक तरीकी के ताद ये हम लोग यह यूज करते हैं, जो लाल चावल होता है, उसका जो स्टार्च बच्टा है, पानी जो उसको हम लोग चौंक लगाते हैं और किसी भी प्रकार का आप साग यूज कर सकते हैं ट्रेडिशनली हम हम यहां पर यूज की है है फुटकल का पाउडर फुटकल साग की पाउडर फुटकल फरवरी और एप्रिल के महीने में होता है एक फाइकस ट्री बोलेंगे हम लोग अं प्रिवासियों में यह चीज खाया जाता है पेट के लिए बहुत अच्छा होता है आप इसे रसम की तरह टूर्स दी एंड और पी भी सकते हैं दिखने में भी कुछ-कुछ रसम की तरह लग रहा है यह सनई की फूल है हाँ सन हम जो आपने रखे देखे यह सनई की फूल है और अब यह है तो फ्रेश मिल रहा है उसलिए यह बहुत अच्छा है प्रेश मिल रह इसको हलका बॉil करके चौक लगा सकते हैं और यह सनई की फूल त्व करिसे को म् जैसे पुटकल यूज के थेखे घी कर्रे। अधुनल यूज उस तरीकसा प्रिछ्जन एन में भी उच पुटकल की चटनी में चाहूंगी कि आप जरूर टेस्ट करें यह हर घर में आदिवासी घर में बनना है फुटकल की अचार आपको रखे मिलेगी हम लोग सब आगे की बात है कि अब मिलें लिखा और फुटकल इस सीजन हम लोगों ने देखा यहां पर कि फुटकल आने शु में दिख रहा है तो I think climate change वाला एक effect दिख रहा है हम लोगों को यह महुआ का आचार है हम लोग महुआ का बात कर रहे थे यह महुआ का पिकल है यह करिल है बास का मुझिया बास की सबजी चोटे यंग जो बैंबू शूट्स होते है उसकी सबजी हां बगल में आपके आलू और कांदा का साग वो भी सूखी साग को आलू के साथ बनाए गया आलु बुंची की तरह आलू कांदा का साग और उसके बगल में जैसे आपने लोगी कहा लोगी एकदम साधे तरीके से जो की हमारा जार्खन का फिर फूर devvir करते हैं यह कौन भूर साथ मोयद इस तरह में बलग है कि ऑंतुर और चावल और हलों की डाल के साथ बनाया हुवा और स्टीमड किया ओधर है आप इसे खोल सकते हैं आप एक यह बस एक स्टीमड डंपिलिंग की तरह है एक स्टीमड चावल मीठा है डिजर्ट है हल्का मीठा है जी हम लोगों ने सेवरी बनाया ताकि आप उसको क्रश करके डाल के साथ अब हम कंफ्यूज हो गया है कि क्या खाने के साथ खाना है क्या ख मैं तो प्रश करते हैं जैसे माल ले थोड़ा खाही लिया अब उसको एक दब है इसो खोलना पड़ेगा पत्ते को पत्ते यहां से खुलेंगा नहीं खोल रहा है जरूर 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 साइड भे होंगे सिक्री बोलते हैं अम लोग उसको ठीक है पत्ता पुरा खोल दिया ह है और भी कुले गाओ है है इसमें से अब निकाल के आप उससे सबजी के साथ डिप करके या मैश करके द रोटी जैसे खाले सकते हैं फिर इड़ी के से खाते हैं हम लोग साउथ में पूरे उसको मैश करके उस तरहीके सखा सकते हैं चावल में प्रेयोग प्रेजय कीया चावल सकी बनाये औैसे चावल से ही बनाये चावल छीजेवे चावल से हां चावल से ही बनाये मैं पाइड करति है जो बहुत कम पानी में ऊगता है और हुट hidden राइस, रेड राइस देखते हैं बड़े-बड़े दुकानों में, ये भी उसी प्रकार की राइटी की राइस है, हम गाउं में कहा जाता था कि किछान अगर इसे सुबह खा के जा रहे हैं और इसका माड पी के जा रहे हैं तो वो शाम को घर भी लोटेंगे तो काफी नूट जो की हम फार्म टू टेबल हमारा रेस्टरांट है तो हम लोग इस पे थोड़ा कस्टर्ड और बेसल बन तुलसी के पत्तों के साथ हम लोगों ने सर्फ किया है बालु शाही पे केसर कस्टर्ड और बन तुलसी के साथ उसको तुलसी तुलसी की वराइटी है पन तुलसी आ पत्ते होते काफी बड़े होते है नॉर्मल यह से और जब उसको चबाएंगे वह मिंट की तरह आपको अचानक से फ्लेवर देता है और काफी हल्दी भी रहता है और दबाईयों के लिए काम आता है कहीं आपको कहीं स्क्रैच आ गया या कट हो गया तो इसको बस पीस के लगा दोगी जोगी हैं अजर दोगी हैं तो इसके लिएक हो यहाँ आपको अगया यहाँ है।